दूसरों आज हम बात करने वाले हैं DCM श्रीराम स्टॉक के बारे में तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट के अगर मैं बात करता हूँ देखिए जब से स्टॉक ओपन हुआ है लगातार गिरावट हमें देखने को मिली है थोड़ी बहुत अपमूव अभी देखने को मिल रही है 902 रुपे 45 पैसे पर अभी स्टॉक ट्रेट कर रहा है वहीं थ्री आवर चार्ट के अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे धीरे धीरे रिकवरी बनाने की कोशिश यहाँ पर स्टॉक कर रहा है यह आपके सामने हमने लगाय हुआ है 44 ऐसे में इसको क्रॉस करने की कोशिश स्टॉक कर रहा है देखिए जैसे ही इस resistance level को stock तोड़ता है एक शानदार recovery हमें देखने को मिल सकती है यहाँ पर एक अच्छा खासा bullishness stock में जो है पर उपनती हुई नजर आएगी targets जोगी जल्द ही stock achieve करेगा वो होने वाले हैं 925, 950 यह targets achieve होंगे अगर उपर की तरफ तेजी stock बनाता है नीचे की तरफ हमारा support रहने वाला है 875 रुपीज का इस support का पूरा ध्यार रखना है अगर इसको break करके stock नीचे जाता है और निचले levels दिखा सकता है लेकिन यहाँ से up move expected है देखने को मिल सकता है अच्छी खासी तेजी हमें stock बनाता हुआ नजर आएगा तो यही strategy आपको उपनानी है अभी fresh buying को थोड़ा avoid करें wait and watch की strategy अपना कर सरूर जरें तो यही बताने के लिए हमने video बनाई थी धन्यवाद